तो जिसका इंतजार कर रहे थे इतने टाइम से यानि अटेक ओन टाइटन के फाइनल सीजन के पार्ट टू का अब वो टाइम आने वाला है सापस में लड़ रहे हैं जो वो चीजें देखते हैं तो रोंटे कड़े हो जाते हैं सच में मुझे वो दिन याद आगे जब मैंने इस अटेक ओन टाइटन को शुरू किया था यानि इसके फर्स सीजन को देखना शुरू किया था और जैसे इसकी शुरुआत हुई थी फर्स सीजन से लेकर और अब यह फाइनल सीजन में पहुंची है तो इसकी स्टोरी में जमीन आस्मान का फर्क आ गया है मतलब खराब नहीं बहुत अच्छी हो गई है फर्स सीजन में हमें जैसे देखने को मिलता है कि टाइटन जो है वो लोगों के उपर अटेक कर रही है लेकिन सीजन में पहुंचते है कि यह कुछ और ही लडाई है यहां पर यहां पर कॉमॉनिटी की लडाइ कुछ जो यहां पर लोग दिखाए गए गएं वो यामीर के वन्सज है यहां पर लोगों ने उनको एक northern पे चोड़ रखा है वो island चारों तरब से पानी से गिरा उआ हु और वो उसके बाहर नहीं निकल पारे, उन्होंने दुनिया नहीं देखी, जैसा फर्स सीजन में हमें देखने को मिलता है, फिर बाकी की सीजन में हमें दिखाया जाता है, कि वो टाइटन को मारना सीखते हैं, हमें दिखाया जाता है कि टाइटन कैसे बनते हैं, टाइटन की उमर क इतनी होती है, उनकी पावर क्या-क्या है, परमुक टाइटन्स कौन से हैं, इस आइलेंड के बाहर भी दुनिया है, वो कैसे ट्रीट कर रहे हैं, और जो इन लोगों को पता चलता है कि भाई, तुम जिन टाइटन्स को मार रहे थे, वो तुमारे ही कम्यूनिटी के लोग हैं, अब यहाँ पर जो स्टोरी बनती है, वो दो कम्यूनिटी में आपस में लडाई दिखाए गई है, मतलब स्टोरी के नेक्स टैवल पे चली जाती है, कम्यूनिटी के लडाई है, और जैसा हमने एरन को स्टार्टिंग में देखा था, कि भाई यार मुझे वो बंदा इतना अच्छा नहीं लगाता, seriously मुझे नहीं लगाता, क्योंकि first season के अंदर जैसा उसको represent किया गया है, या बाकी के season में final season को हटा दूँ, तो बाकी के season में जैसे उसको represent किया गया है, उसके पास titan की power होते हुए भी, वो पिल्कुल डल है, उसका use नहीं कर पा रहा है, बस हड़ प्रभाव करेक्टर तो आखिरकार इसका एक अदर इसका एरन का लगी रूप हमें सामने मिलते हैं वह तो इसका बिहवियर चेंज हो चुका है अब उसने बहुत शुरू करती है कुछ लोगों के साथ मिलकर अब कुछ लोग उसका साथ दे रहे हैं उसने लोगों को मारना जिनके first part में यह चीज़ें दिखाई गई थी, फिर उसके बारे में दिखाया नहीं गया कि यह चीज़ें क्यों हो रही है, उसका mind change क्या हुआ है, या फिर उसकी क्या planning है, obviously मैं अंदर से तो यही feel कर रहा हूं कि यार, उसकी कोई planning होगी, यह जो चीज़ें कर रहा है, उसके पीछे reason होगा, यह सब चीज़ें करने का, तो हमने यह first season में देखा था, और अब excitement इसलिए जादा है, क्योंकि at least हमें हमारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे, कि हाँ यह क्यों हुआ, जितनी चीज़ें हमने wait की थी, अब देखो हैर, मैं काबली तारीफ समझता हूं इसक end कैसे होगा, आखिरकार यह लड़ाई किस mode पे जाने वाली है, और अब इतनी बातें हो गई हैं जिन्होंने इसकी कोई भी season नहीं देखा है, यह attack on titan का कोई season नहीं देखा है, तो तुम एक बहुत बढ़िया एक series miss कर रहे हैं, बढ़िया शब्द भी कम लग रहा है उसके सामने, तो जाकर उसको देखो यार, animation की बात करो देखो यार, story इतनी जवरदस्त है, तो उसकी animation तो यार, बहुत अच्छी होगी, music इसका बहुत बढ़िया दिखाया गया है, मतलब सुनाया गया है, बहुत जवरदस्त है, तो अगर नहीं देखा है, तो अभी तक miss करके ब excited हो तो please comment करके मुझे बताना, और जिन्होंने मांगा पड़ रुकिए तो वो दूर रहना यार, तुम excitement level का नो, मतलब good gober मत कर देना, ठीक है, तो आज कली इतना है रखते हैं इस वीडियो में, thanks for watching this वीडियो मिलते हैं, next वीडियो में, जाहें